12 से एक और बड़ी खबर कॉंग्रस नेताओं की नराजगी पर बोले बुपेंच सिंग हुड़ा कोई नराज नहीं है हाई कमान ने फैसला लिया है ब्रजेंद्र सिंग की सेम पत की दावेदारी पर बोले हुड़ा दावेदारी पर सबका हक है राजनीती में आगे बढ़ने के लिए दावेदारी जरूरी है लेकिन दावेदारी पर सबका हक है तो कॉंग्रस नेताओं की नराजगी पर बुपेंच सिंग हुड़ा जो है सीधे तोर पर ये कहते हुए नजर आए है कि कोई नराज नहीं है क्योंकि ये हाई कमान ने फैसला लिया है ब्रिजेंद्र सिंग की सियम पत की दावेदारी पर उन्होंने कहा कि राजनीती में आगे बढ़ने के लिए दावेदारी जरूरी है और दावेदारी पर सब का हक है तो सीधे तोर पर जिस तरीके से कॉंग्रेस के अंदर नेताओ जो है काफी नराज चल रही है टिकेट न मिलने पर उस पर सीधे तोर पर बयान देते हुए नजर आए है गुपेंद सिंग उड़ा वो कह रही है कि कॉंग्रेस नेताओ की नराजगी नहीं है वो कोई नराज नहीं है हाई कमान ने ये फैसला लिया है दजेंद सिंग के सेमपत के दावेदारी पर वो कहते हुए नजर आए है कि दराज नीती में आगे बढ़ने के लिए दावेदारी जरूरी है दावेदारी पर लेकिन सब का हक है प्रसब काफी जो टिकेट नहीं मिले हैं काफी थोड़ी नराज चल रहे हैं आपके नेता कोई नराज दिये हैं तो आपके वार्ती का फैस्ता है बिरंदा सिंग ने का है कि उनके बेटा थियाम के दावेदार है कोई बात निया है सबका कहा आप भी पंजादावेदार पर उनमादार हम इच्छा का कहना है कॉंग्रेस हार के लिए दिखेजो को तो राजीती में होता है वह अगर दावेदार ही दिखेड़े है तो राजीती प्याइब